हेलो दोस्तों, class12 ip से रिलेटेड आज हम लोग बात करने वाले हैं कि हम हमारे कंप्यूटर में पाइथन को कैसे इंस्टॉल करेंगे और किस तरीके से हम लोग यहाँ अपनी कुछ लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों लाइब्रेरी जो है अपने पास जो बहुत सारी अलग-अलग टाइप की हैं, जैसे कि दोस्तों हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे पांडास को, हम यहाँ यूज करेंगे नमपाई को, हम यहाँ यूज करेंगे मैटप्लॉटलिब को, और ऐसे ही दोस्तों हम लोग यहाँ पर MySQL को भी कनेक्ट करेंगे यहाँ पर अपने आईडीएलई के साथ। तो दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हम लोग यहाँ आज डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैं सबसे पहले आपको यहाँ बता देता हूँ कि पाइथन को कैसे हम लोग इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मैं जैसे आपको दिखा देता हूँ, अभी दोस्तों मेरे कंप्यूटर में आईडीएलई इंस्टॉल्ड नहीं है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर स्टार्ट कर सकता हूँ अपना कोई भी गूगल क्रोम या कोई भी ब्राउजर। आप इस पे जाएँगे दोस्तों और यहाँ पर जाने के बाद में आप जो भी यूज करते हैं, लाइक मैं अगर गूगल को यूज करता हूँ तो यहाँ जाकर के लिख देता हूँ IDLE download. बस आपको दोस्तों यहाँ पर ये लिखना है IDLE download. जैसे ही आप यहाँ आएँगे सबसे पहला लिंक मिलता है आपको W W W dot python dot O R G. जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके सामने डाउनलोड वाला पेज ही ओपन होगा, लाइक पाइथन डॉट ओ आर जी और इसके अंदर डाउनलोड्स। आप यहाँ पर दोस्तों अभी देख रहे होंगे यहाँ अपने को विंडोज के अकॉर्डिंग मिल रहा है 3.12.2, लेटेस्ट अपने पास जो है वो यही है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कोई दूसरे को लेना, यानी कि आप विंडोज की जगह आप चाहते हैं लाइनक्स, यूनिक्स, मैक और दूसरे कोई ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग, तो वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जाकर के दोस्तों इस पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर जो है मेरा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये दोस्तों कंप्लीटली डाउनलोड हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस पे क्लिक कर देंगे, यानी कि हमारा जो डाउनलोड सॉफ्टवेयर है इसको अब हम लोग यहाँ इंस्टॉल कर रहे हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है दोस्तों वो यही है कि आपको यहाँ पर नीचे add python dot E X E to path, ये आपको दोस्तों सेलेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, अदरवाइज आपके सामने थोड़ा सा कुछ इशू क्रिएट हो सकता है। तो मैं इसको टिक कर देता हूं और उसके बाद इंस्टॉल नाउ बटन पे क्लिक कर दूंगा, जिससे कि ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसका सेटअप प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर मेरा पाइथन इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों मेरा पाइथन सक्सेसफुली सेटअप हो चुका है। मैं इसको कर देता हूँ क्लोज और इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ स्टार्ट बटन पे जाके लिख देंगे आईडीएलई। हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हमारा आईडीएलई जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ आईडीएलई जैसे ही आप जाएंगे आप देखेंगे आईडीएलई पाइथन 3.12.0 अपने को मिल चुका है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पाइथन इस तरीके से आपको दिखाएगा। अब इसमें क्या है दोस्तों, दो दो तरीके से हम लोग काम कर सकते हैं। एक अपने पास होता है जिसको हम लोग कहते हैं शेल कोडिंग यानी शेल प्रोग्रामिंग, या आप इसको चाहें तो कह सकते हैं इंटरमीडिएट। ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जैसे आप लिखते हैं x equals to 15, y equals to 20 और इसके बाद अगर आप देखें, मैं करता हूँ z equals to x plus y. Finally अगर आप प्रिंट करके देखना चाहते हैं z की वैल्यू तो वो उनकी वैल्यूज डिस्प्ले करेगा। अगर दोस्तों इसको मैं यहाँ बंद कर देता हूँ, इसके बाद अगर मैं फिर से इसको स्टार्ट करता हूँ, लाइक बाद में कभी भी मैं अगर स्टार्ट करता हूँ आइडियली को, और अगर आप देखेंगे दोस्तों मैं फिर से अगर यहाँ z की वैल्यू को अगर प्रिंट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर z की वैल्यू जैसे ही प्रिंट करूंगा हमारे सामने आ जाएगी एक एरर। क्यों आ रही? क्योंकि वो z हमने पिछली बार बनाया था, अब अपने पास ये z नहीं है। तो अगर आप दोस्तों कोडिंग कर रहे हैं तो आप हमेशा क्या यूज करें, यहाँ अपनी एक फाइल बनाएं। इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ जा रहा हूँ फाइल, फाइल में जाके क्लिक करता हूँ न्यू पे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपकी यहाँ फाइल खुल जाएगी। इसके अंदर आप अपना कोई भी कोड लिख सकते हैं, जैसे कि मैं लिख देता हूँ x की जो है उसके अंदर मैं कोई वैल्यू पास कर देता हूँ, लाइक eight nine seven six five four. इस तरीके से दोस्तों अगर आप चाहते हैं इसको प्रिंट करना तो आप यहाँ प्रिंट फंक्शन को यूज करते हुए x लिख सकते हैं और फाइनली आप इस कोड को सेव कर दें। जैसे ही आप सेव करेंगे, कंट्रोल एस करेंगे, आप कहीं पर भी दोस्तों अपनी फाइल को सेव कर सकते हैं। लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर आप यहाँ पर काम करें, क्योंकि ये जितनी भी फाइल्स एंड फोल्डर्स हैं दोस्तों ये सब डिफॉल्ट है, ठीक है। तो हम ये चाहते हैं कि जब हम हमारा कोड करें तो एक नया फोल्डर बना दें, इसका कुछ भी अपन नाम रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ नाम रख देता हूँ class12 ip, ठीक है। आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं। Then दोस्तों इसके अंदर जाकर के आप अपने फाइल का नाम लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख देता हूँ P R G one. देखेंगे आपकी फाइल सेव हो चुकी है। और दोस्तों इस कोड को रन करने के लिए आप यहाँ रन पे जाएंगे और रन मॉड्यूल यानी कि F5 shortcut आप यूज ले सकते हैं। तो जैसे ही आप F5 दबाएंगे आप देखेंगे आपके सामने वो लिस्ट की जो वैल्यू थी वो आपके सामने आ चुकी है। दोस्तों हमको यहाँ पर क्या करना है, मैं यहाँ पर ये चाह रहा था कि कैसे मैं इसमें पांडास को यूज कर सकता हूँ या दूसरी और चीजें। पांडास क्या है, हम लोगों को यहाँ पे जाके लिखना होता है इंपोर्ट pandas एज पीडी। देखिए अगर मैं इस कोड को चलाऊंगा तो फिर से एक एरर आएगी। देखते हैं यहाँ हमारे सामने क्या एक एरर आ चुकी है, मतलब पांडास यहाँ पर मेरे कंप्यूटर के अंदर है ही नहीं। तो जो मैंने आइडियली इंस्टॉल किया था उसमें मेरे पास पांडास नहीं था। तो मुझे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पर सीएमडी पे जाऊंगा मैं कमांड प्रॉम्प्ट पे और यहाँ पे जाके लिख दूंगा पिप इंस्टॉल और जो भी अपन को इंस्टॉल करना है उसका नाम लिख देंगे, जैसे कि मैं लिख दूंगा पांडास, ठीक है। हमको यहाँ पे क्या लिखना है, पिप इंस्टॉल पांडास, बस आप ये लिखेंगे दोस्तों। आप देखेंगे अगर इंटरनेट कनेक्ट है तो कनेक्टिंग लिखा गया और इसके बाद ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। दोस्तों ये अपने आप डाउनलोड भी होगा और ये अपने आप साथ साथ में इंस्टॉल भी होगा। तो अब आगे जाते हुए हम लोग पाइथन को या पाइथन के अंदर हम लोग ऐसे अलग-अलग टाइप के जो भी लाइब्रेरीज हैं उनको हम लोग यहाँ पर डाउनलोड करने वाले हैं। तो एक बार हम लोग पहले पांडास को इंस्टॉल कर लेते हैं, then इसके बाद हम लोग दूसरी और भी जो लाइब्रेरीज है वो हम लोग यहाँ इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों अभी ये डाउनलोड हो चुका था और अभी यहाँ इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस चल रहा है। दूसरा मैं आपसे कह रहा था, आप यहाँ देख पा रहे होंगे दोस्तों इसमें numpy जो है वो भी साथ में आपको मिलता है। जब आप पाइथन इंस्टॉल करते हैं तो ये numpy को भी डिफॉल्ट इसके अंदर इंस्टॉल कर देता है। तो ये दोस्तों अपना इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, यहाँ यूज करेंगे दूसरा एक और कमांड, जैसे कि पिप इंस्टॉल और उसके बाद mat प्लॉट लिब ये अपन अपने लिए दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। मैटप्लॉटलिब क्या लिखेंगे, इंस्टॉल मैटप्लॉटलिब। जैसे ही आप इस पे करेंगे दोस्तों एंटर, तो देखेंगे आप फिर से भी कनेक्ट हो रहा है और साथ में इसका भी डाउनलोड प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों ये भी अपना डाउनलोड हो गया मैटप्लॉटलिब। अब हमको क्या करना है, आगे के कुछ चैप्टर्स के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ इंस्टॉल करने वाले हैं। तो मैं लिख देता हूँ पिप इंस्टॉल, ठीक है, और इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, माई एसक्यूएल, ध्यान रखेंगे माई एसक्यूएल डैश, इसके बाद हम लोग लिखेंगे कनेक्टर, ठीक है। तो अपने पास है my SQL dash connector और उसके बाद हम डैश लगा के लिख देंगे पाइथन, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक बार इसको भी यहाँ साथ में इंस्टॉल करते हुए जा रहे हैं। मिलाकर के दोस्तों पांच अलग-अलग टाइप के हमारे पास रिक्वायरमेंट रहती है class12 ip के अंदर, जिसमें पांडास होता है, नमपाई होता है, मैटप्लॉटलिब होता है, इसके साथ साथ माई एसक्यूएल कनेक्टर होता है और इसके साथ साथ लास्ट हम लोग यहाँ पर जो देख रहे हैं वो अपने पास होगा पिप इंस्टॉल, उसके बाद मैं लिख दूंगा यहाँ पर पाई माई एसक्यूएल, ठीक है, पाई माई एसक्यूएल ये हम लोग यहाँ लिखेंगे और इसके बाद हम एक बार लास्ट में इसको भी डाउनलोड कर लेंगे। तो दोस्तों ये भी अपने पास डाउनलोड हो चुका है। तो मिलते हैं दोस्तों हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.